अध्याय 18 मुद्रा एवं साख। मुद्रा का बदलता स्वरूप। हमारे दैनिक जीवन में हमें रुपयों और पैसों की आवश्यकता होती है। इनसे हम लेन देन करते हैं। जहां हम इन रुपयों से आवश्यकता की अधिकांश वस्तुएं और सेवाएं खरीदते हैं, वहीं हम लोगों को उनकी दी गई वस्तुओं और सेवाओं के बदले में भुगतान भी करते हैं। यही रुपए पैसे मुद्रा हैं। इस प्रकार मुद्रा हमारे सभी वित्तीय लेन देन को सुगम बनाने वाला माध्यम है। मुद्रा का स्वरूप बदलता रहा है। हमने इतिहास के अध्यायों में लेन देन के लिए धातुओं के उपयोग के बारे में पढ़ा है। धातुओं को सुरक्षित रखना अपने आप में एक कठिन कार्य था। एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में हमेशा चोरी का भय बना रहता था। व्यापार के लिए हर बार तौलने की सुगम व्यवस्था नहीं थी। बाद में कुछ समस्याओं का समाधान सिक्कों के चलन से हुआ। सिक्कों में तौल निश्चित होती थी और उनको प्रमाणिक करने के पीछे राजाओं की प्रतिष्ठा और पहचान होती थी। धातु के सिक्कों के रूप में मुद्रा का प्रचलन व्यापक हो गया। सिक्कों के रूप में मुद्रा के चलने पर इसमें सरलता के साथ कुछ खामियां भी सामने आने लगी थी। सिक्कों की शुद्धता की जांच करने पर हर जांच में इसे खुरचने, छीलने और इनके भार में कमी के कारण व्यापारीगण इनकी शुद्धता और भार पर संदेह करने लगे। कुछ लोगों ने सिक्कों में मिलावटी धातुओं का भी इस्तेमाल करना प्रारंभ कर दिया। इन सभी परिस्थितियों से बचने के लिए सिक्कों के निर्माण व आकार में सुरक्षात्मक उपाय किए जाने लगे, जैसे सिक्कों की बाहरी गोलाई की परतें मोटी की जाने लगी। व्यापार के बढ़ने के साथ-साथ कुछ नई समस्याएं आने लगी। सामान खरीदने के लिए उन्हीं सिक्कों की ज़रूरत होती जो उस क्षेत्र में स्वीकार्य हों और चलते हों। हर क्षेत्र में अलग-अलग सिक्के चलते थे। व्यापारियों की लेन देन के लिए एक तरह के सिक्कों को दूसरे में बदलने की ज़रूरत होने लगी। इस तरह एक को दूसरे में बदलना अपने आप में एक कारोबार बन गया। भारत में व्यापारियों ने इस समस्या का एक हल निकाला। इससे उन्हें हर बार सिक्कों के ढेर एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जाने पड़ते। जिस शहर में उन्हें चीज़ें खरीदनी होती, वे उस जगह के लिए एक हुंडी लिखवा लेते। श्री गणेशाय नमः। भाई अमृतराम देहली को कपूरथला से मिर्जामल मंगनी राम का जय गोपाल मालूम होवे। आगे आपको आज दिन रुपए चार हजार चार हजार रुपया की एक हुंडी लिखी जाती है। हुंडी रखने वालों दीवान शेर अली को हुंडी को रुपयों देहली में चलने वाले रुपयों में अदा करजो।
लिखी मिति चैत्र सुदी पाँच, संवत अठारह सौ पंचानवे। दस्तखत मंगनी राम। इस उदाहरण में कपूरथला के दीवान शेर अली को दिल्ली जाना था। मिर्जामल मंगनी राम जो पैसों का कारोबार करते थे, उनकी एक गद्दी ऑफिस दिल्ली में भी थी। दीवान शेर अली ने कपूरथला में मिर्जामल मंगनी राम के यहाँ चार हजार रुपये जमा किए। मिर्जामल ने दिल्ली में अपने मुनीम को पत्र लिखा कि वे दिल्ली में दीवान शेर अली को वहाँ चलने वाले पैसों में चार हजार रुपये अदा करें। दिल्ली में रुपए लेकर उन्होंने अपनी खरीदारी कर ली।